हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे class nine Pearson IIT foundation से Gravitation चैप्टर से लेवल टू के क्वेश्चंस को। ऑलरेडी हमने एक पार्ट में कुछ प्रॉब्लम्स डिस्कस कर दिए हैं जिसमें नंबरिंग थोड़ा इधर उधर है। अगर आप देखेंगे तो आपको वही क्वेश्चंस होंगे जो अभी के एडिशन में है। प्रॉब्लम सेम है, बस नंबरिंग अलग अलग है। अभी मैं नई किताब के हिसाब से अगर नंबरिंग देखूँ तो हमारा 55 तक हुआ है, 51 से लेकर 55 तक हमने कर दिया है ऑलरेडी। ये हम पार्ट वन में पा लेंगे, आप अगर नहीं देखें तो आप देख सकते हैं। पार्ट टू में हम लोग 56 से शुरू करेंगे और देखते हैं कहाँ तक पहुँच पाते हैं। 56 में क्वेश्चन कह रहा है the escape velocity of a satellite from the surface of a planet is root two times the orbital velocity of the satellite. देखिए जो सैटेलाइट है, सैटेलाइट क्या होता है, जैसे हमने बात करना है, हमने बात करा एक अर्थ है, एक मतलब कि अर्थ ही है ये, और अर्थ का रेडियस मास, मतलब रेडियस और मास गिवन है एम और आर, मास एम है, रेडियस are है, है ना। अर्थ का ये सेंटर है, यहाँ पे हमने देख लिया, यहाँ पे कहीं पे भी ले सकते हैं, हम यहीं पे ले रहे हैं, ये रेडियस है। यहाँ से किसी बॉडी को थ्रो करें, अगर थ्रो करने के बाद इतने स्पीड से थ्रो करें कि अर्थ के फील्ड से बाहर हो जाए, तो इस स्पीड को हम बोलते हैं एस्केप स्पीड, या इसके वेलोसिटी भी कहते हैं। एस्केप स्पीड कहना ज़्यादा अच्छा है क्योंकि वेलोसिटी की बात नहीं हो रही है। और अगर हम मान लेते हैं किसी बॉडी को हम इसके चारों तरफ घुमाने की कोशिश करें तो ये जो चारों तरफ सर्कल में घूमेगा वैसे एलिप्स में भी घूम सकता है, इसी को हम बोलते हैं ऑर्बिटल स्पीड। मतलब सैटेलाइट जब किसी, मतलब अर्थ के चारों तरफ जब कोई चीज़ घूमती है तो उसका नाम सैटेलाइट हो जाती है। वो सर्कल में घूमता है, एलिप्स में घूमता है। हम लोग अभी इसको सर्कल में मानेंगे तो वो जो ऑर्बिट में जिस स्पीड से घूमेगा उसी को बोलते हैं हम ऑर्बिटल स्पीड। जैसे यहाँ पे प्लानिट है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस ये कुछ एच हाइट में होगा और ये रेडियस है, और ये जो पूरा डिस्टेंस है इसको स्मॉल are लेते हैं। समझ गए? तो क्या होता है ना, जो हमारी एस्केप स्पीड है उसका फार्मूला निकल के आता है square root of two capital G capital M by R. अगर हम अर्थ के सरफेस से थ्रो करें तो जिस बॉडी को हम थ्रो कर रहे हैं वो सैटेलाइट भी बनेगा कब, जब अगर वो अर्थ के चारों तरफ घूमे सर्कल में या इलिप्स में। आप अभी सर्कल में ही माने, ठीक है। तो एस्केप स्पीड का जो फार्मूला निकल के आता है अगर हम सरफेस ऑफ अर्थ से थ्रो करते हैं तो आता है two capital G universal gravitational constant और M mass of the earth और आर होता है रेडियस ऑफ the earth, जहां से हम थ्रो करते हैं वो रेडियस, तो अर्थ का रेडियस ही लेंगे। और जो ऑर्बिटल स्पीड निकल के आती है बच्चों वो आता है डिस्टेंस ये वाला लेते हैं, ये आता है हमारा capital G capital M by small R.
यहाँ पे स्मॉल आर किसके बराबर है, कैपिटल आर प्लस एच। हाँ, लेकिन अगर हम ऐसा करें कि जो एच है वो काफ़ी छोटा हो, 10-20 किलोमीटर ऊपर ही हमारा सैटेलाइट अर्थ के चारों तरफ घूम रहा है, काफ़ी छोटा हो रेडियस से, तो एच कैन बी इग्नोर्ड, क्योंकि रेडियस ऑफ अर्थ होता है 6400 किलोमीटर्स। अगर हम 30-40 किलोमीटर्स ऊपर अगर हम, अ, घुमाएं किसको, सैटेलाइट को, मतलब सैटेलाइट की जो हाइट है अर्थ के सरफेस से अगर वो काफ़ी कम है रेडियस ऑफ अर्थ से, then we can ignore capital R. Approximately small R किसके बराबर होगा, कैपिटल आर के। तो हम ऑर्बिटल स्पीड को ले सकते हैं under root G M by capital R. ये तभी होगा मुमकिन, तभी मुमकिन तो नहीं होगा कभी, लेकिन ये अप्रॉक्सीमेटली कब ऐसा होगा स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर, जब हाइट बहुत छोटा हो, जब इग्नोर कर सकते हैं। ऐसे केस में आप खुद देखें, यहाँ पे स्केप स्पीड की अगर आप बात करें, ये हो गया स्क्वायर रूट ऑफ 2 और इधर आ गया square root of G M by R. ये फॉर्मूला सही है, अर्थ को हम स्फेरिकल अज्यूम किए हैं, उतना तो हमको लेना ही पड़ेगा। तो ये रूट टू और ये जी एम बाई are का स्क्वायर रूट अप्रॉक्सीमेटली किसके बराबर है हमारा, ऑर्बिटल स्पीड के बराबर। तो क्वेश्चन में यही गिवन है कि जो स्केप स्पीड है उसी सैटेलाइट का, अगर हम इस सैटेलाइट को अगर स्केप कराना है अर्थ के सरफेस से, सैटेलाइट नहीं बनेगा उस वक्त, वो, वो तो भाग जाएगा बॉडी, सैटेलाइट तब बनेगा जब वो घूमेगा। मतलब एक बॉडी है, अगर उसको स्केप करना है तो उसकी इसकी स्केप स्पीड, और वही बॉडी अगर सैटेलाइट बन जाए उसकी जो ऑर्बिटल स्पीड होगी, ऑर्बिटल स्पीड का root two times escape speed आएगा। एस्केप स्पीड क्या है, जिस स्पीड से हम थ्रो करें इतने स्पीड से कि वो अर्थ के फील्ड से बाहर हो जाए। और ऑर्बिटल स्पीड क्या है, वही बॉडी अगर अर्थ के चारों तरफ घूमे सैटेलाइट बनकर, उसकी जो स्पीड है ऑर्बिट में, उसको ऑर्बिटल स्पीड कहते हैं। तो अप्रॉक्सीमेटली अर्थ के नज़दीक जो सैटेलाइट होता है उसी सैटेलाइट के बारे में अगर बात करें, उसकी स्केप स्पीड ऑर्बिटल स्पीड का रूट टू टाइम्स होता है। यह बात आप ध्यान में रखें, वही गिवन है यहाँ पे। If the ratio of the masses of two given, ये तो आप समझ गए, ये तो मैं बहुत ज़्यादा डिटेल समझा दिया, इतना आपको चाहिए ही नहीं, ठीक है। ये थोड़ा मैं आइडिया दे दिया आपको। बोला है कि जो स्केप स्पीड है वो रूट टू टाइम्स है ऑर्बिटल स्पीड का, और कह रहा है, और ये जो मास है ना, छोटा वाला मास, मतलब सैटेलाइट का मास या जिस बॉडी को हम थ्रो कर रहे हैं उस पर डिपेंड नहीं करता है, ना तो स्केप स्पीड उस मास पर डिपेंड करता है और नहीं ऑर्बिटल स्पीड। मतलब ऑर्बिटल स्पीड हो या स्केप स्पीड, दोनों ही उस बॉडी पर डिपेंड ही नहीं करता है जिसको स्केप की है या जो ऑर्बिट में घूम रहा है, वो अर्थ के मास पर या जिस प्लैनेट की बात करें उसके मास पर डिपेंड करता है। तो कह रहा है if the ratio of the masses of two given planets, ये तो अर्थ के बारे में बात हो रही है, कोई और प्लैनेट हो सकता है, तो मासेज का रेशियो, प्लैनेट्स के मासेज का रेशियो गिवन है वन बाई फोर, मतलब one is to four given है, मैं वन बाई फोर लिख दिया। और कह रहा है and that of their radii, radii का रेशियो कितना है वन इज टू टू।
Respect then find the ratio of the escape velocities. Escape velocities first के लिए और सेकंड के लिए क्या होगा ये निकालना है। Of satellites from the surfaces of two planets. ठीक है, तो वही सैटेलाइट का एस्केप वेलोसिटीज या स्पीड्स के रेशियोज मांगे तो क्या होगा, फॉर्मूला क्या है हमारा, ये तो रूट टू we not हो गया, V naught under root G M by capital R लिखेंगे यहाँ पे, क्यों, क्योंकि हम नियर बाई सैटेलाइट्स की बात कर रहे हैं। तो क्या होगा, V E one by V E two क्या होगा, root two V naught one by root two V naught two, root two root two cancel, तो बेसिकली ऑर्बिटल स्पीड्स का ही रेशियो हो जाएगा, ये तो कैंसिल हो गया। Square root of G, G तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, G M one by R one बटे क्या होगा, G M two by R two, G G cancel हो जाएगा, सब स्क्वायर रूट के अंदर आ जाएगा, M one by R one into R two by R one का स्क्वायर रूट। तो इसको अगर सॉल्व करें तो ये हो जाए square root of M one by R two by नीचे क्या हो जाएगा, M one R two by M two होगा, I am sorry, M one by M two into R two by R one, और एम वन एम टू का रेशियो गिवन है one by four, R one R two का रेशियो वन बाई टू, लेकिन यहाँ हमने रेसिप्रोकल कर दिया है तो टू बाई वन हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो क्या होगा one is to root two, क्या आंसर होगा one is to root two. तो एस्केप स्पीड्स का जो रेशियो है सैटेलाइट का अलग अलग प्लानिट से वो कितना आ रहा है, one is to root two. तो जो एस्केप स्पीड्स है वो डिपेंड इस पे नहीं करता है कि कौन से बॉडी को थ्रो किया जा रहा है, डिपेंड इस पे करता है कि कहाँ से थ्रो कर रहे हैं, सरफेस से थ्रो करेंगे तो रेडियस पे डिपेंड करेगा सिंपली, और डिपेंड करता है अर्थ के या उस प्लानिट के मास पर या उस सेलेस्टियल बॉडी के मास पर। आई थिंक आपको समझ आया होगा। चलिए ये प्रॉब्लम नंबर 56 हमने डिस्कस किया। अब नेक्स्ट आते हैं प्रॉब्लम नंबर 57 में। Find the height from the surface of the moon. Moon देखिए ये हम डेटा वाइज तो नहीं करेंगे, सवाल थोड़ा मैं अलग तरीके से करूंगा। From find the height from the surface of the moon. तो यहाँ पे अगर हमारे पास चांद है और दूसरा हमारे पास क्या है, अर्थ, ठीक है। चांद का अपना रेडियस होगा, अर्थ का अपना रेडियस होगा। Find the height from the surface of the moon where, तो height from surface of the moon मांगा है ये वाला है ना, where value of g is equal to the value of g at the height of 57,600 kilometers from the surface of the earth. तो यहाँ पे जो हाइट लेना है कितना लेना है, 57,600 किलोमीटर।
अर्थ का रेडियस कितना होता है? 6400 किलोमीटर। इसे डिवाइड करके देख लेंगे तो ये अगर हम देखें 6400 ऊपर 57,600, ये कैंसिल हो जाएगा, आठ आठ चौंसठ, आठ सात छप्पन, आठ दूना सोलह, आठ नौ बहत्तर, मतलब ये 9 टाइम्स रेडियस ऑफ अर्थ है। ये 9 टाइम्स रेडियस ऑफ अर्थ है, रेडियस ऑफ अर्थ 9 टाइम्स, ये हमारा रेडियस ऑफ मून है, यही तो निकालना है हमें। कितने हाइट पर ये जी, यहाँ का जी और यहाँ का जी दोनों आपस में क्या हो, बराबर। Acceleration due to gravity earth के सरफेस में जितना होता है मून के सरफेस में उनका 1/6 होता है। ठीक है, आप देखेंगे समझ आएगा। कह रहा है कितने हाइट में, तो यहाँ पे हाइट में, हाइट कहाँ से लेता है, फ्रॉम द सेंटर, है ना, डेप्थ में जाने से प्रॉब्लम होता है, हाइट में तो कोई इशू नहीं है। तो जी एट मून, मून के कुछ हाइट में वैसे है ना, तो यहाँ पे डैश कर देते हैं, और जी एट अर्थ समथिंग कुछ हाइट पे, दोनों बराबर होगा। तो हमें पता है मून के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे, capital G mass of moon divided by क्या होगा, रेडियस तो नहीं होगा, आर एम प्लस एच होगा, आर एम प्लस एच का क्या होगा, whole square, mass sorry moon का रेडियस प्लस एच, ये पूरा डिस्टेंस लेंगे, इज इक्वल टू कितने हाइट पर, आर ई तो ऑलरेडी इसमें नाइन आर ई जोड़ देंगे तो हो जाएगा capital G capital M earth का mass divided by R E plus nine R E, height तो नाइन आर ई है, टोटल टेन आर ई डिस्टेंस हो गया। ये हो जाएगा G M mass of moon, M M मतलब ये छोटा सा मास, ये मून के लिए इस्तेमाल किया, ये मल्टीप्लाइड नहीं है, M stands for moon here, okay, ये ना समझें आप मल्टीप्लाइड है। तो ये हो जाएगा आर एम प्लस एच का होल स्क्वायर। एक काम करते हैं, यहीं पे हम शुरू कर देते हैं अपनी बातें जो मैं कहना चाहता हूँ। कैपिटल जी कैपिटल एम, एक चीज़ याद रखें, जो स्मॉल जी का फार्मूला होता है सरफेस में, capital G capital M by R square होता है। अर्थ के लिए 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आता है, मून के लिए उसका 1/6 हो जाता है, आपको पता होगा। तो कैपिटल जी कैपिटल एम किसके बराबर होगा, जी आर स्क्वायर के बराबर। तो यहाँ पे हम सिंपली जी आर स्क्वायर लिख सकते हैं। जी आर किसका लेंगे, मून का, G R M, G R M का स्क्वायर, है ना। लेकिन जो है जी होता है, ये थोड़ा सा हमें होशियारी से काम करना पड़ेगा। ये जो जी होता है ये उस जी का, अर्थ के जी का वन बाई सिक्स होता है। तो यहाँ पे हम जी नहीं लिख के क्या लिखेंगे, जी बाई सिक्स। आई थिंक ये बात आप समझ पा रहे होंगे। क्या लिखेंगे बच्चों, जी बाई सिक्स। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ। ये अर्थ का, ये हम देखिए मून के लिए, किसके लिए, तो यहाँ पे हम जी मून तो लिख दे रहे आपको समझ आ जाएगा, G moon R M square है ना। और नीचे क्या है हमारा, आर एम प्लस एच का whole square is equal to mass of earth, यहाँ होगा जी कहाँ पे, अर्थ के सरफेस में, इंटू रेडियस ऑफ अर्थ का स्क्वायर। नीचे क्या हो जाएगा, R E nine R E कितना, टेन आर ई का होल स्क्वायर। काफ़ी बढ़िया सवाल है ये। तो ये हो जाएगा मास मून, मून के सरफेस में जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होती है अर्थ में जितनी होती है उसका वन सिक्स्थ होता है। तो इसको लिख सकते हैं G E by six into क्या होगा, आर एम बाई, बोलिए आर एम प्लस एच का होल स्क्वायर, यहाँ पे हमने एक साथ कर दिया, और यहाँ पे टेन का स्क्वायर हंड्रेड हो जाएगा, या एक साथ कर लें, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, इसको उतार लीजिए आप जल्दी, ठीक है। हम्म, हम्म। क्या था जी, ऊपर क्या था जी एम बराबर स्मॉल जी, जी कहाँ पे अर्थ में, इंटू रेडियस ऑफ अर्थ का स्क्वायर बाई टेन का कितना हंड्रेड हो जाएगा यहाँ पे, हंड्रेड आर ई स्क्वायर, ठीक है बच्चों। तो R E square R E square हमारा क्या हो जाएगा कैंसिल, यहाँ जी ई जी ई क्या हो जाएगा कैंसिल, ये हो जाएगा R M by R M plus H का whole square is equal to, ये सिक्स उधर जाएगा तो सिक्स बाई हो जाएगा हंड्रेड। इसको हम प्लाट दें अगर R M plus H, moon का रेडियस प्लस हाइट जिसमें हमको निकालना है बाई आर एम, तो ये भी पलट जाएगा, ये हो जाएगा हंड्रेड बाई सिक्स, स्क्वायर उस पर जाएगा स्क्वायर रूट हो जाएगा। तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे अगर R M by R M कितना one plus H by R M is equal to hundred का रूट टेन और रूट सिक्स यहाँ पे हो जाएगा, प्लस वन उस पार जाएगा तो क्या होगा बच्चों minus one, ten by root six, root six का वैल्यू होता है टू पॉइंट समथिंग, ये करके आप लेके आएंगे अगर तो रिजल्ट आएगा ये टू पॉइंट फोर फाइव नीचे आएगा यहाँ पे two point four five approx, minus one यहाँ करेंगे, ये हो जाएगा H by R M is equal to ten by two point four five, ये four point zero eight minus one, ये लगभग चार है, चार में एक गया तीन, तो जो हाइट है हमारी वो हो गया तीन गुना रेडियस ऑफ मून अप्रॉक्स।
है ना, तो क्या हो जाएगा, थोड़ा ज़्यादा होगा क्योंकि पॉइंट ज़ीरो एट भी है। रेडियस ऑफ मून है सत्रह सौ चालीस, ये देखिए बावन सौ बीस किलोमीटर आया, और हम इसको लिख सकते हैं तिरपन सौ किलोमीटर, थोड़ा ज़्यादा कर देते हैं, और answer five thousand three hundred kilometre है। अब यही सारी चीज़ें वैल्यूज़ पुट करके भी कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा दूसरे आइडिया से किया और मुझे लगता है आपको बात समझ आई होगी। यहाँ पे जो वैल्यूज़ गिवन है उसके रिस्पेक्ट में भी कर सकते हैं, लेकिन हमें बहुत सारे आइडियाज़ थे जिसकी वजह से मैंने किया ऐसा। अगर आपको यह समझ आए तो मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं। आई थिंक ये समझ आया होगा। चलिए फिफ्टी सेवन हो गया। तो आप देख रहे हैं ना कि एक जो हमारा वैल्यू गिवन था height from the surface of earth, वो रेडियस ऑफ अर्थ के रिस्पेक्ट में ही गिवन था। थोड़ा सा आपको आइडिया लगाना था कि कितना टाइम्स था वो। fifty eight number, what is the value of the acceleration due to gravity at a height equal to the half of the radius of the earth. देखिए जब आप ये हम अर्थ की बात करें, अगर अर्थ का रेडियस आर है, मास एम है, मान लेते हम यहाँ पे, इधर भी आ सकते हैं, वही हाइट होगी। ये रेडियस आर है और यहाँ पे हम एच हाइट ले रहे हैं, और ये बोल रहा है कि रेडियस ऑफ अर्थ का आधा ऊपर जाने से जी का वैल्यू कितना होगा। मैं जी डैश लिख लेता हूँ यहाँ पे। तो जी डैश जो होगा वो क्या होता है, जी एम, चूंकि हम बाहर में हैं तो पूरा अर्थ का मास आ जाएगा, तो मास पूरा ले लिए, और डिस्टेंस कहाँ, सेंटर से यहाँ तक कितना हो जाएगा, आर प्लस एच का होल स्क्वायर। आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। एक यहाँ पे शॉर्टकट आता है हाइट में, जी डैश बराबर G into one minus two H by R. ये तभी वैलिड है जब हाइट रेडियस से काफ़ी छोटा हो, मतलब तीस चालीस किलोमीटर्स के आसपास हो। अगर ये बहुत बड़ा होता है, जैसे यहाँ पे थर्टी टू हंड्रेड किलोमीटर्स है, तो ये वाला फार्मूला वैलिड नहीं है, अप्रॉक्सीमेशन है। जब आप डिराइव करेंगे तो आपको समझ आएगा। कितना पुट करना height, R by two, that is G M by R plus R by two का होल स्क्वायर। तो G M by two R plus R कितना, थ्री आर बाई टू का होल स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो G M by nine by four R square. तो नाइन बाई फोर का रेसिप्रोकल ऊपर चला जाएगा, four by nine G M by R square. और ये आप जानते होंगे G M by G capital M by capital R square, ये हमारा acceleration due to gravity on the surface होता है, ये अर्थ है तो on the surface of earth. तो जी डैश हो जाएगा four by nine into G, और जी का वैल्यू हमें पता है nine point eight metre per second square.
इसको अगर आप पुट करेंगे तो 4.36 अप्रॉक्स आता होगा, या एग्जैक्ट तो देख लीजिएगा, आई डोंट थिंक कि एग्जैक्ट आएगा क्योंकि 9 से डिवाइड कर रहे हैं। तो 4.36 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, 4 नाइन्थ हो गया, मतलब 9.8 को अगर 9 पार्ट से बांटें इसका 4 पार्ट, तो आधा से थोड़ा कम होगा। तो 9.8 का आधा कितना, 4.9, उससे थोड़ा कम 4.36 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। कहाँ पे, 3200 किलोमीटर्स। अर्थ का रेडियस का आधा डिस्टेंस अगर हम लें, उतना ऊपर चले जाएं तो रेडियस, आई एम सॉरी, जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो 4 नाइन्थ हो जाती है, ठीक है। और सवाल में बोला है आगे कि can we use the formula इतना, या आप एच बराबर आर बाई टू अगर यहाँ पुट करेंगे तो आप खुद देखिए 1 minus two into R by two by R, two two cancel, R by R one हो जाएगा, वन माइनस वन जीरो हो जाएगा और जी डैश जीरो आएगा। ये क्यों ऐसा हो गया? क्योंकि ये फार्मूला वैलिड ही नहीं है उतने हाइट पे। ये कब तक वैलिड है? जब 100 किलोमीटर के नज़दीक, मतलब उसके पीछे ही हो, डिस्टेंस इतना ज़्यादा ना हो कि वो रेडियस ऑफ अर्थ के कंपेरेबल हो जाए। तो ऐसे सिचुएशन में हम ये फार्मूला इस्तेमाल नहीं कर सकते। अप्रॉक्सीमेशन है, डेरिवेशन जब करते हैं तो उस वक्त क्लियर होगा। एच का मान आर बाई टू पुट किया, टू टू कैंसिल हो गया, आर बाई आर वन हो गया, वन माइनस वन जीरो हुआ, जी डैश जीरो आ गया। लेकिन आपको पता है कि कितना आ रहा है, 4.36 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो वो अप्रॉक्सीमेशन यहाँ पे वैलिड इसलिए नहीं है क्योंकि हाइट बहुत ज़्यादा है, 3200 किलोमीटर। ये वैलिड होता जब ये अर्थ के सरफेस के आसपास होता, बहुत आसपास तो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेते हैं 10 किलोमीटर तक, और 10 से लेकर 100 तक समझ जाइए आप वो अप्रॉक्सीमेशन इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद अप्रॉक्सीमेशन भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। Main formula G M by R plus H का होल स्क्वायर। हाइट के लिए, डेप्थ के लिए फिर कुछ और बात होती है। डेप्थ में जो फार्मूला आता है वो अप्रॉक्सीमेशन नहीं, उसमें बस ये अप्रॉक्सीमेशन है कि अर्थ को आपको स्फेरिकल मानना है, सिमेट्रिक मानना है और यूनिफॉर्म डेंसिटी मानना है। 59 में बोला है the earth exert more force on heavier bodies, है ना, than on lighter bodies. Why is then that when dropped heavier bodies don't fall faster than lighter bodies? या faster का मतलब कह रहा है कि एक्सेलरेशन की बात हो रही है। आपको पता होगा जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होती है that is independent of the mass of the body, है ना। Acceleration due to gravity earth के सरफेस के आसपास सबके लिए कितना होता है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और जो इक्वेशन ऑफ मोशन से ही हमारा हाई, मतलब जो फाइनल स्पीड है वो आती है, v बराबर क्या होता है बताइए, u प्लस एट। यहाँ मास का कोई फैक्टर ही नहीं है और acceleration due to gravity constant है। इनिशियली किसी को भी जितना में छोड़ेंगे उसके रिस्पेक्ट में आफ्टर सम टाइम उसकी फाइनल स्पीड होगी। दैट इज यहाँ पे जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, मतलब जो एक्सेलरेशन यहाँ पे इन्वॉल्व है वो मास पर डिपेंड नहीं करने की वजह से ये बात होती है। ये तो बहुत सिंपल सी बात है, है ना। 60 नंबर बोले a coke can अ कोक कैन, कोक का कैन, कोक मतलब जो आप लिक्विड, जो आप ड्रिंक पीते हैं कोक है ना, उसका कैन जो उस कंटेनर है उसका, ऑफ नेग्लिजिबल मास, मास उसका नेग्लिजिबल है, कैन का मास है लेकिन उसको हम इतना कम माने, इतना कम है उसका कि उसको हम इग्नोर कर रहे हैं। प्लास्टिक का होगा शायद, शीशे का होगा तो थोड़ा सा तो भारी होगा। A Coke can of negligible can of negligible mass is in the shape of cylinder. Its volume is 500 ml and its base area is 100 by 3 centimeter square. तो हम बना लेते हैं, ये कोक का कैन कैन है और ये कोक का कैन का जो बेस का एरिया है वो है 100 बाई 3 सेंटीमीटर स्क्वायर और 500 ml इसमें कोक है, ठीक है। A person consumes 25 ml of the coke for every sip, एक एक बार में 25 ml ले रहा है। अब 12 सिप्स लिया तो 12 गुना 25 ml, बारह पंजे छः, पंद्रह चौबीस छः तीस, तीन सौ एम एल पी लिया तो रिमेनिंग कितना हुआ, रिमेनिंग 500 से 300 हटा दीजिए, कितना बचा, 200 ml बचा, और ml मतलब सेंटीमीटर क्यूब, तो 200 सेंटीमीटर क्यूब बचा, ठीक है। तो टोटल कितना है, 500 सेंटीमीटर क्यूब। वॉल्यूम कितना हो गया इसका, 500 सेंटीमीटर क्यूब। वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, बेस का एरिया इंटू हाइट, यही ना, इंटू क्या हो जाएगा हाइट, तो हाइट निकल के आ जाएगी, जीरो जीरो कैंसिल, एच बराबर कितना, 15 सेंटीमीटर। तो 15 सेंटीमीटर की हाइट, एम आई राइट, कितनी हाइट है बताइए, 15 सेंटीमीटर। तो कह रहा है what is the height of the center of gravity of the can from its base when placed vertically, consume करने के बाद। तो अभी 15 कितना, 15 सेंटीमीटर है, मतलब शुरू में सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ होगी, कितना ऊपर होगी इसका आधा, 15 का आधा कितना, 7.5 सेंटीमीटर, मतलब 7.5 सेंटीमीटर ऊपर सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगी। अब ये पी लिया है तो पी लिया है तो क्या होगा, कितना बचा, अब 200 ml बचा है। अब 200 ml बचा है तो हमें पता है 500 ml के लिए कितना आया, 7.5 सेंटीमीटर। चाहे तो आप कर भी सकते हैं इसका, 500 ml के लिए कितना ऊपर आया, 7.5 सेंटीमीटर है ना। पहले हम उसका वो निकाल लेते हैं, हाइट निकाल लेते हैं, इसकी हाइट कितनी निकल के आएगी। सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ पे ना होगी कहीं, तो हाइट कितनी हो गई इसकी, 15 सेंटीमीटर। हमको कितना का निकालना है, 200 एम एल के लिए कितना हो जाएगा, पंद्रह बाई पाँच सौ गुना दो सौ, कैंसिल हो गया, पाँच तिया पंद्रह, कितना आया 6 सेंटीमीटर। तो ये हाइट पूरी कितनी आई 200 एम एल के लिए 6 सेंटीमीटर। तो ये जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है ये कितना होगा, 6 का आधा, दैट इज 3 सेंटीमीटर। तो 3 सेंटीमीटर ऊपर सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगी। कब, जब वो 25 सिप्स नहीं 12 सिप्स, <coughs> एक एक सिप में 25 एम एल पी रहा है, तो 12 सिप का 300 एम एल पीने के बाद जो लिक्विड बचा, जो कोक बचा, उस कोक का सेंटर ऑफ ग्रेविटी अब बेस के, बेस से कितना ऊपर होगा, 3 सेंटीमीटर से ऊपर होगा। यूनिफॉर्म डेंसिटी का मानते हैं हम लोग, है ना। उसके बाद क्या कह रहा है, कह रहा है कि what is the height of the centre of gravity of the can of the can from its base when placed vertically if the mass of the can is not negligible, how would this answer vary? जब इसका मास नेग्लिजिबल नहीं होगा तो फिर जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है इस पूरे का अगर लिया जाए तो इसकी डेंसिटी डिफरेंट होने की वजह से फिर थोड़ा सा वेरी करेगा, वो ऊपर जा सकता है नीचे जा सकता है, डिपेंड करता है कि डेंसिटी किसका ज़्यादा है किसका कम है। वो तो थोड़ा वेरी करना चाहिए। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको क्या समझ आया उसमें, है ना। तो मुझे तो इतना ही समझ आ रहा है कि वेरी करना चाहिए। ओके, चलिए 60 हो गया, और एक दो प्रॉब्लम्स कर लेते हैं जितना हो पा रहा है, एक बार देख लेते हैं सब ठीक जा रहा है ना। चलिए ठीक है, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर 60 हो गया। 61, if two bodies of mass 1 kilogram and 4 kilograms are released from the heights where gravitational force on them is equal. कुछ हाइट है दोनों में, ग्रेविटेशनल फोर्स F1 किसके बराबर है, F2 के बराबर। तो फॉर्मूला क्या होता है, जी मास ऑफ अर्थ, है ना, अर्थ की बात हो रही है, और ये हमारा अर्थ है, अर्थ का रेडियस हमने आर ले लिया और मास इसका एम ले लिया, क्या है हमारा अर्थ, ठीक है। तो हम ये सब ई यू नहीं लिख रहे हैं, ठीक है। और जो बॉडी है उसका मास हम एम ले रहे हैं, पहला वाला के लिए एम वन लिख दिए, ये इसके साथ मल्टीप्लाइड है वैसे, इंटू एम वन बाई जो डिस्टेंस, कहीं भी बॉडी का मास होगा ये कुछ हाइट में होगा, कुछ हाइट में होगा, ये एच हाइट होगा तो क्या होगा, आर प्लस एच होगा, तो रेडियस ऑफ अर्थ प्लस कुछ बोला है क्या, एच का होल स्क्वायर, ये एच वन कर लेते हैं, जी मास ऑफ अर्थ दूसरा body M two by R plus H two, ये दोनों आपस में बराबर है, ये बोला है, तो कैंसिल कर ले, G M G M cancel. और एक बॉडी है जिसका मास 1 किलोग्राम है, कह रहा है कि find the height of the heavier body if the lighter body is drop from height of 1 kilometre.
तो लाइटर बॉडी एक किलोग्राम का ले लेते हैं, ये एक किलोग्राम का है बटे आर प्लस एच वन, कितना किलोमीटर, एक किलोमीटर, तो आर प्लस वन का होल स्क्वायर कर दिया। यहाँ पे भी किलोमीटर मिलेंगे, यहाँ पे भी किलोमीटर में, you need not to worry. और दूसरा हैवियर कितना, चार किलोग्राम का बटे आर तो आर रहेगा, एच टू निकालना है, खत्म। तो क्या हो जाएगा, ये टू का स्क्वायर होगा, तो one by R plus one का होल स्क्वायर बराबर two by R plus H two का होल स्क्वायर। अब बताइए अगर मैं लिखूं एक्स स्क्वायर बराबर फोर, फोर का मतलब क्या होगा, टू स्क्वायर, तो एक्स बराबर क्या होगा, प्लस टू भी होगा और माइनस टू भी होगा। समझ रहे हैं ना, कुछ हाइट में है तो अर्थ का रेडियस प्लस कुछ हाइट, आर प्लस एच लेंगे डिस्टेंस, सेंटर से डिस्टेंस लेते हैं स्फेरिकल बॉडीज के लिए, अगर यूनिफॉर्म है सिमेट्रिक है सब तो जानना ही पड़ेगा आपको। Two by R plus H two बराबर क्या होगा, one by R plus one, plus one भी होगा और माइनस वन भी होगा, लेकिन देखना पड़ेगा, पहले पॉजिटिव लेके देखते हैं। Two by R plus H two बराबर पॉजिटिव वाला ले लेते हैं, तो हो जाएगा R plus H two into one R plus two बराबर क्या होगा, टू आर प्लस टू, तो एच टू बराबर हो जाएगा, ये आर उस पार जाएगा तो आर प्लस टू, आर कितना है हमारा चौंसठ सौ किलोमीटर्स प्लस दो, तो आया छः हज़ार चार सौ दो, दो किलोमीटर्स नहीं, ये एच टू ही पूरा आया छः हज़ार चार सौ दो किलोमीटर। देखिए ना एच टू अलग से है, मतलब छः हज़ार चार सौ किलोमीटर तो अर्थ का सरफेस तक है सेंटर से, आ, ये पहला वाला एक किलोग्राम का बॉडी सिर्फ एक किलोमीटर ऊपर है और चार किलोग्राम का बॉडी छह हज़ार चार सौ दो किलोमीटर ऊपर है, दोनों पर फोर्स सेम लगेगा। क्यों? दोनों का क्या अलग है, मासेज अलग अलग हैं। हैवियर बॉडी को कितना ऊपर होना है, 6402 किलोमीटर, और लाइटर बॉडी को सिर्फ एक किलोमीटर ऊपर। दोनों पर अर्थ द्वारा जो फोर्स लगेगा that will be same. Okay, अब अगर निगेटिव वाला चेक कर लें, चाहे तो चेक कर लें, ये आपके लिए होमवर्क है, निगेटिव वाला कर ही देते हैं। आप बोलेंगे वो क्यों नहीं किया आप, तो ये हो जाएगा two by R plus H two बराबर negative one by R plus one, तो ये हो जाएगा टू आर प्लस टू बराबर ये माइनस वन मल्टीप्लाई होगा minus R minus H two, minus H two इस पर आएगा तो plus H two minus R उस पर जाएगा, माइनस आर उस पर है माइनस टू आर तो minus three R plus two तो माइनस टू, तो निगेटिव में आंसर आएगा, पॉसिबल ही नहीं है। हाइट निगेटिव में कैसे आ सकता है, हाइट पॉजिटिव में आएगा, तो वो वाला आंसर वैलिड नहीं, लेकिन आपको चेक कर लेना चाहिए, मैंने चेक कर दिया। ओके बच्चों, एक लास्ट प्रॉब्लम ले लेते हैं, आई थिंक समझ आया होगा आपको। डन। चलिए।
62, a mine worker measures his weight inside a mine and finds that it has decreased by 0.05%. तो जो ग्रेविटी डिक्रीज कर गया है by 0.05% decreased by of that on surface of earth. Surface of earth में कितना होता है जानते होंगे आप, 9.8 metre per second square. Then find the depth of the mine, उसमें कुछ कुछ बोला है। देखिए जो जी डैश होता है मतलब डेप्थ में, वो होता है G into one minus depth by R, जितनी आप गहराई गए हैं। और आप याद रहें ये फार्मूला बिल्कुल वैलिड है, इसमें कोई अप्रॉक्सीमेशन नहीं है, बस ये माने कि अर्थ स्फेरिकल है, यूनिफॉर्म है, सिमेट्रिक, इसके अलावा इस फार्मूले में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन G into one minus two H by R उसमें गलत, उसमें गलती तो नहीं है, अप्रॉक्सीमेशन है। अब बताइए कितना घटा है, 0.05%, तो जी डैश बचा कितना, जी से 0.05% ऑफ जी घट गया, तो कितना बचेगा इसमें, तो जी माइनस फाइव बाई हंड्रेड तो है ही, एक परसेंटेज के लिए दो जीरो और भी इंटू जी, तो ये हो जाएगा ten thousand G minus five G by ten thousand. ठीक है, तो इसको ऐसे ही रहने देते हैं तो कैंसिल, आई एम सॉरी कैंसिल ही हो जाएगा, इतना आया। तो इसको हम यहाँ पुट कर दे रहे हैं G minus five G by ten thousand बराबर G minus G D by R, तो जी जी कैंसिल हो गया, तो माइनस माइनस भी कैंसिल हो जाएगा, फिर ये G G minus five G by ten thousand बराबर जी डी बाई आर, फिर जी जी कैंसिल, यहाँ माइनस भी कैंसिल हो जाएगा, तो डी बराबर हो जाएगा R into five by ten thousand. तो जो डेप्थ है वो हो जाएगा आर मतलब क्या, चौंसठ सौ kilometre into five by ten thousand, दो जीरो दो जीरो कैंसिल है ना, पाँच चौक बीस का जीरो हासिल दो, छः पाँच छः तीस दो बत्तीस बाई हंड्रेड, कितना आया थ्री पॉइंट टू किलोमीटर्स, मतलब तीन पॉइंट दो किलोमीटर्स या कहें बत्तीस सौ मीटर्स है ना, थर्टी टू हंड्रेड मीटर्स अंदर चले जाए अगर, कितना मतलब बहुत ज़्यादा तो नहीं है, थ्री पॉइंट टू किलोमीटर बहुत ज़्यादा है वैसे, तीन किलोमीटर से भी ज़्यादा अंदर गहराई में घुसने के बाद जो ग्रेविटी है, जो डिक्रीज होती है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट घटती है बस, मतलब ninety nine point nine five percent G बचती है, इतनी घटती है। आई थिंक समझ आया होगा, ये सवाल था मैंने समझा दिया। अभी नेक्स्ट बचे वो और भी कुछ पार्ट्स में, दो पार्ट्स में या तीन पार्ट्स में, I will try my best कि जल्दी से जल्दी लेके आ पाऊँ। आपको अगर जल्दी चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताएं, I will try my best. अगर आप ज़्यादा परेशान होंगे तो, आपकी परेशानी की वजह से मैं कोशिश करता हूँ कि मैं सॉल्यूशंस लेके आऊँ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.